बच्चों के मन को जानना उतना आसान नहीं है। देखिए, किसी भी टाइम कोई भी डिमांड कर जाते हैं। जैसे आज बारिश हुई थी तो बच्चों ने कहा कि माँ आज कुरकुरे बनाओ और हम घर पे ही कुरकुरे खाएंगे, क्योंकि आज बारिश थी तो बाहर जाना तो देखिए पॉसिबल नहीं था। तो मैंने डिसाइड करा क्यों ना घर पे ही कुरकुरे बनाए जाएं, वो भी बिल्कुल आसानी से। तो देखिए, ये मैंने चावल को पीस लिया है, उसका आटा तैयार कर लिया है और ये लिया है मैंने आधा कटोरी। अगर आपके पास चावल का आटा है आप डायरेक्ट वो भी ले सकते हैं। इसमें मैंने डाला है दो चम्मच बेसन का और उसके साथ देखिए ये एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डाला है। अगर ये नहीं है तो आप मैदा भी डाल सकते हैं। और देखिए थोड़ा सा मैंने नमक डाला है और सिर्फ एक ही चुटकी भर के डालेंगे हम खाने वाला सोडा, बस इतना सा ही डालना है। और देखिए जितना हमने चावल का आटा लिया है उसका तीन गुना हमें इसमें पानी डालना है, यानी डेढ़ कटोरी। अब इसे बहुत अच्छे से चलाएंगे। देखिए इसे डायरेक्ट अगर आंच पे रखते तो उसके बीच में गुठलियाँ पड़ जाती। तो हम क्या करते हैं कि पहले इसके अंदर की सारी गुठलियों को बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं, फोड़ लेते हैं और उसके बाद हम इसे आंच पर चढ़ाएंगे। तो देखिए अब इसके अंदर कोई गुठली नहीं है, कोई लम्स नहीं है, ये एकदम बैटर तैयार हो गया है। और आपको मैं पास से दिखाऊं तो ये देखिए ये कुछ ऐसा दिख रहा है। देखिए आप कहीं पर भी इसमें कोई गुठली नहीं देख पाएंगे। तो चलिए इसे जल्दी से अब गैस के ऊपर चढ़ा देते हैं। और देखिए मैंने यहाँ पर एक छोटी कढ़ाई को गर्म कर लिया है और इसमें मैंने इसको छोड़ दिया है। अब इसको हम धीमी आंच पे पकने देंगे, आंच को तेज़ नहीं रखना है, ताकि जो ये चावल है, बेसन है और कॉर्नफ्लावर है, इसका जो कच्चापन है वो अंदर तक का ख़त्म हो जाए, सारी चीज़ें बराबर से सिक जाएं, बिल्कुल बढ़िया हो जाए। और जब हम इनके कुरकुरे बनाएं तो ये बिल्कुल भी हमें ऐसा ना लगे कि हम कच्चे खा रहे हैं। तो अब इसको धीमी आंच पे पकने देंगे और पाँच मिनट के आसपास इसमें लग जाता है। और देखिए अब ये थोड़ी देर बाद ही आप देखेंगे कि गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। और जब ये गाढ़ा हो जाता है तो ये कुछ ऐसा दिखता है और तली में चिपकता रहता है। तो इस बात का ख्याल रखना है कि आप इसे प्रॉपर चलाते रहें ताकि ये नीचे से कम से कम चिपके। तो अब इसको क्या करेंगे, बिल्कुल सिम गैस हमने कर ही रखी है तो इसे हम ढक के छोड़ देंगे लगभग दो मिनट के लिए, ताकि ये अंदर तक खूब बढ़िया से सिक जाए। और देखिए हमारा आटा तैयार हो गया है एकदम बढ़िया वाला। अब आपने देखा ही है कि ये चारों तरफ किस तरह से चिपका हुआ है। तो चाहे आप इसको कितना भी चलाएंगे तो ये थोड़ा बहुत तो चिपकेगा ही, तो इसमें इतना ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए अब इसको नीचे उतार लेते हैं और इसे हम छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। इसे ठंडा होने में लगभग पाँच से दस मिनट के आसपास लग जाएगा। तब तक इसे बिल्कुल नहीं छेड़ना है, क्योंकि देखिए अभी ये इतना ज़्यादा गर्म है कि इसे हाथ लगाना थोड़ा सा मुश्किल है।
अब आटा बिल्कुल ठंडा हो गया है तो देखिए इसे हाथों से मैंने एकदम स्मूथ कर लिया है और बहुत बढ़िया से जैसे एकदम आटा होता है वैसे बना लिया है। और थोड़ा सा हल्का सा ऑयल लगा के इसके ऊपर हम छोड़ेंगे क्योंकि ये जो आटा होता है चावल का, ये बहुत जल्दी जल्दी सूखता है। अगर हम इस तरह से थोड़ा सा इसके ऊपर ऑयल लगाएँगे तो नहीं सूखेगा। अब देखिए कुरकुरा बनाना कितना ज़्यादा आसान है। इसको आप हथेली के बीच में मलिए और उसके बाद आप इसे उंगलियों के पास लाकर हल्का सा प्रेस कर दीजिए। और देखिए हो गए हमारे टेढ़े मेढ़े रेडी। तो आप दोबारा देखिए, इस तरह से आपको लेना है, हथेली के बीच में इसे हल्का सा रब करना है और उंगली पे लाकर बिल्कुल हल्के से आपको इसे टेढ़ा कर देना है। और देखिए कुरकुरे की सबसे अच्छी बात ये होती है कि इसका कोई भी कुरकुरा एक साइज़ का तो होता नहीं है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हमें एक साइज़ का बनाना है। तो आप छोटे बड़े जैसा भी साइज़ चाहें उस साइज़ के आप इन्हें बना सकते हैं। बस थोड़ा सा हम इस बात का ख्याल रखेंगे कि इनका जो मोटाई है वो सेम रखेंगे, नहीं तो क्या होगा कि कोई पहले सिक जाएगा और कोई बाद में, और इस तरह से कुरकुरे अच्छे नहीं बन पाएंगे। तो लीजिए सारे कुरकुरे रेडी हो गए हैं। अब देखिए इधर मैंने ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया था। तो जो ऑयल है वो हमें इतना गर्म करना है कि उसमें जैसे हम कुरकुरा डालें तो वो एकदम से जले ना, यानी हमें उसे थोड़ा सा हल्का सा ठंडा रखना है ताकि जो कुरकुरे हैं वो अंदर तक सिके और कच्चे ना रहें। अगर हम ज़्यादा तेल को गर्म कर देंगे तो देखिए कुरकुरे बाहर से सिक जाएंगे लेकिन अंदर से वो कच्चे रह जाएंगे। इसी तरह अगर हम उसे ठंडा छोड़ देंगे तब भी वो एकदम से जो तेल है, ऑयल है, उसे एब्जॉर्ब कर लेंगे और ऑयली हो जाएंगे। तो इस बात को आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है कि ऑयल को ना ज़्यादा तेज़ करना है ना ज़्यादा कम करना है। और देखिए जैसे ही हमारे जो कुरकुरे हैं गोल्डन ब्राउन हो जाएं, आप इन्हें नीचे उतार लीजिए। और देखिए हमारे एकदम क्रिस्पी कुरकुरे घर पे रेडी हो गए हैं। अब इसी तरह से इसका जो सेकंड बैच है उसे भी रेडी कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल आसानी से ये प्लेट छोड़ देते हैं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि बर्तन के ऊपर चिपकते हैं। और इन्हें जो सिकने में जो मैं टाइम आपको बताऊं तो लगभग चार से पाँच मिनट के अराउंड लगता है, बस इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं लगता। और देखिए कलर का ये है कि आप अपने हिसाब से, अपनी चॉइस के हिसाब से रख लीजिए। अगर आपको थोड़े से डार्क कलर पसंद है थोड़ा सा डार्क रख लीजिए, वरना तो आप बिल्कुल देख सकते हैं कि गोल्डन ब्राउन होने पर आप इन्हें उतार लीजिएगा। बिल्कुल अच्छे से ये अंदर तक सिक गए हैं और आप चाहें तो बीच में एक बार चेक भी कर सकते हैं। देखिए उसके बाद मैंने इन्हें एक स्टील के बर्तन में इस तरह से ट्रांसफ़र कर लिया है, क्योंकि अब डालेंगे हम इनके अंदर मसाले। तो सबसे पहले देखिए मैंने इसमें डाला है अमचूर पाउडर आधा चम्मच, और उसके बाद मैंने इसमें डाला है ये देगी मिर्च जो कलर वाली होती है वो। इसके बाद खाने वाली मिर्च जो तीखी होती है, एक डाला है चम्मच भर के चाट मसाला और थोड़ा सा नमक डाला है।
और उसके बाद इसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे और इसे टॉस करेंगे ताकि जितने भी मसाले हैं ये चारों तरफ से कुरकुरों के ऊपर लग जाए। और देखिए बहुत कम सामान लगता है और हमारे homemade kurkure रेडी हो गए हैं जो खाने में बेहद डिलीशियस हैं। आप चाहें तो इसके बैटर में एक चम्मच सूजी का भी डाल सकते हैं, तब भी इनका टेस्ट एक अलग लेवल का होता है। हाथों से एकदम आसानी से टूट जाते हैं और बने हैं ना एकदम कुरकुरे। तो दोस्तों आज ये कुरकुरे, homemade kurkure आप बनाइए, खाइए और अपने बच्चों को खिलाइए। और बिना किसी प्रिजर्वेटिव के बने हुए कुरकुरे बच्चों की हेल्थ के लिए भी अच्छे होते हैं। मैं ये नहीं कहती कि मैदा बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन आप इन्हें अगर अपने आप से बनाएंगे तो कम से कम जो बाज़ार का प्रिजर्वेटिव होता है उससे तो बच्चे बच ही जाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए था इतना ही। अगर वीडियो का कोई भी पार्ट आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत जल्दी मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.